Amiloride amiloride is a potassium sparing diuretic. अब ये diuretic है तो इसने क्या करवाना है, डायरेसिस करवाना है, यूरिन आउटपुट जो है वो बढ़ाना है, और इसके साथ साथ ये पोटाशियम स्पेयरिंग है तो इसका मतलब कि इसकी टॉक्सिसिटी की वजह से हाइपरकलीमिया हो सकता है। अब ये काम किस तरह करता है, ये कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स के ऊपर एक्ट करता है। कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स में जो सोडियम चैनल्स होंगे उनको ब्लॉक कर देगा। जब सोडियम चैनल्स जो होंगे वो ब्लॉक हो जाएंगे, उसकी वजह से क्या होगा, जो सोडियम की एब्जॉर्प्शन है वो डिक्रीज़ हो जाएगी और जो पोटाशियम की एक्सक्रीशन है वो भी डिक्रीज़ हो जाएगी। यानी सिंपल वर्ड्स में कहें, सोडियम जो होगा वो लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा, पोटाशियम जो होगा वो गेन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हम इसको कह सकते हैं कि हाइपोनेट्रीमिया एंड हाइपरकलीमिया। तो अगर diuretic ड्रग्स की बात करें जनरली तो उसके लिए नेफ्रॉन का जो स्ट्रक्चर है वो स्टडी करेंगे। सबसे पहले ग्लोमेरुलस होता है, उसके बाद बोमन्स कैप्सूल होता है। Then we have proximal convoluted tubule. Proximal convoluted tubule के बाद जो होगा थिन डिसेंडिंग आएगा और उसके बाद जो होगा वो थिक असेंडिंग लूप आएगा। थिक असेंडिंग लूप के बाद जो होगा वो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स होंगे और इस डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के बाद जो पोर्शन होगा that is going to be collecting tubule. अब डिफरेंट एरिया पर डिफरेंट ड्रग्स जो हैं वो एक्ट कर सकती हैं। फॉर एग्जांपल जो प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है इसके ऊपर एक्ट करेगी मैनिटोल। मैनिटोल क्या है, this is osmotic diuretic और ये इस तरह डायूरेसिस करवाएगी। Then we have ascending thick ascending loop और इसके ऊपर जो ड्रग एक्ट करेगी और डायूरेसिस कराएगी that is going to be furosemide which is loop diuretic. Furosemide, torsemide, bumetanide, ethacrynic acid, ये सारे इधर एक्ट करेंगे और ये क्या कराएंगे, सोडियम पोटाशियम टू क्लोराइड जो चैनल है उसको ब्लॉक कराएंगे। Then we have distal convoluted tubule, इसके ऊपर जो ड्रग एक्ट करेगी वो thiazide diuretics हो सकती हैं, क्लोरथा क्लोरथायाजाइड, हाइड्रोक्लोरथायाजाइड, ठीक है, क्लोरथैलिडोन, जितनी भी thiazide diuretics है वो इसके ऊपर एक्ट करेंगी और क्या करेंगी, सोडियम क्लोराइड को ट्रांसपोर्टर जो है उसको ब्लॉक करेंगी। उसके बाद कलेक्टिंग ट्यूब्यूल है। कलेक्टिंग ट्यूब्यूल पे अगर तो कोई ड्रग जो है वो डायरेक्टली एक्ट कर रही है और सोडियम चैनल्स को जो है वो ब्लॉक कर रही है तो वो ड्रग हमारे पास हो सकती है Amiloride एंड ट्राइएम्ट्रीन। और अगर इसी कलेक्टिंग ट्यूब्यूल पे कोई ड्रग जो है वो इनडायरेक्टली एक्ट कर रही है थ्रू एल्डोस्टेरोन रिसेप्टर्स, तो वो जो ड्रग होगी हमारे पास इस केस में क्या होगी, स्पायरोनोलैक्टोन होगी। तो इस तरह जो diuretics है वो नेफ्रॉन के डिफरेंट पार्ट्स के ऊपर एक्ट करती हैं और डायूरेसिस करवाती हैं। सो अगर हम स्पेसिफिकली Amiloride के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो जो Amiloride है वो कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स के ऊपर एक्ट करेगा और यहाँ पर सोडियम जो चैनल्स हैं उनको ब्लॉक कर देगा। सो जब सोडियम चैनल्स ब्लॉक हो जाएंगे उसकी वजह से डायरेसिस होगी, सोडियम की जो एब्जॉर्प्शन है वो डिक्रीज हो जाएगी, पोटाशियम की एक्सक्रीशन जो है वो भी डिक्रीज हो जाएगी। अब ये सोडियम चैनल्स वर्क किस तरह करते हैं, नॉर्मली यहाँ पर जितने भी ट्यूबुलर सेल्स होते हैं उनके अंदर सोडियम चैनल्स होते हैं। नॉर्मली ये क्या करते हैं, सोडियम को इंपोर्ट करते हैं और दूसरी साइड के ऊपर क्या होगा, ये जो सोडियम होगा सोडियम पोटाशियम पंप के थ्रू बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा।
At the cost of potassium. So potassium जो है वो सेल के अंदर इंपोर्ट होता रहेगा, इसकी वजह से ग्रेडियंट बनेगा और जो क्लोराइड आयंस हैं वो ऑटोमेटिकली एब्जॉर्ब होना स्टार्ट हो जाएंगे। सो इसकी वजह से हम कह सकते हैं कि बॉडी के अंदर से पोटाशियम जो है वो बाहर जा रहा है, सोडियम और क्लोराइड जो है वो एब्जॉर्ब हो रहे हैं। अब जो Amiloride है वो क्या करता है, वो इस सोडियम चैनल को जाकर ब्लॉक कर देगा। सो जब सोडियम चैनल इंपोर्ट नहीं होगा तो ये सारे जो मिनरल्स हैं ये हमारे पास लॉस होना स्टार्ट हो जाएंगे। इसकी वजह से कुछ इफेक्ट्स आएंगे। क्या इफेक्ट्स हो सकते हैं? सबसे पहले जो सोडियम की जो नॉर्मली एब्जॉर्प्शन हो रही थी वो डिक्रीज़ हो जाएगी और जो पोटाशियम की नॉर्मली एक्सक्रीशन हो रही होती है वो भी डिक्रीज़ हो जाएगी। सो सोडियम की डिक्रीज्ड एब्जॉर्प्शन है और पोटाशियम की डिक्रीज्ड एक्सक्रीशन है, यानी सिंपल वर्ड्स में कहें तो जो सोडियम की कॉन्सेंट्रेशन है वो डिक्रीज़ हो जाएगी और पोटाशियम की जो कॉन्सेंट्रेशन है बॉडी के अंदर वो इंक्रीज हो जाएगी। या हम सिंपली कह सकते हैं कि हाइपोनेट्रीमिया या फिर हाइपर कलीमिया। तो अगर Amiloride के फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें, इट इज़ गिवन ओरली और जो ट्राइएम्टेरीन है उसका रैपिड ऑनसेट है, शॉर्टर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है। क्लिनिकल यूज क्या है, it is given with potassium losing diuretics, for example thiazide diuretics, loop diuretics to limit the potassium loss. Toxicity side effects में क्या होगा, हाइपरकलीमिया है, क्यों? क्योंकि ये potassium sparing diuretic है, उसके साथ साथ क्या करवाएगा, एसिडोसिस। तो अगर सारे diuretics को हम समराइज करें तो उसमें डिफरेंट ग्रुप्स बन सकते हैं। पहला ग्रुप है that is carbonic anhydrase inhibitors. तो कार्बोनिक एनहाइड्रेस इनहिबिटर्स में एसिटाजोलामाइड, डोरज़ोलामाइड और ब्रिंजोलामाइड आ सकते हैं। नेक्स्ट ग्रुप है दिस इज loop diuretics. अब जो फ्यूरोसेमाइड, टोरसेमाइड और ब्यूमेटिनाइड है, these are loop diuretics but they are sulfonamide derivatives. और जो एथेक्राइनिक एसिड है that is also a loop diuretic but is it is phenoxy acetic acid derivative. Next group आ सकता है, उसमें thiazide diuretics आएंगी, उसमें आ सकती हैं क्लोरथेलिडोन, क्लोरथायाजाइड, हाइड्रोक्लोरथायाजाइड, इंडेपामाइड और मिटोलाजोन। उसके अलावा कुछ ड्रग्स हैं उन्हें हम कहते हैं potassium sparing diuretics, उसमें स्पायरोनोलेक्टोन, एप्लेरिनोन, Amiloride एंड ट्राइएम्ट्रीन आ सकती हैं। Then we have another group, उसे हम कहेंगे they modify water excretion only. उसमें आ सकता है ADH agonist and ADH antagonist. Agonist की बात करें तो उसमें खुद एडीएच और डेस्मोप्रेसिन आ जाएगा, और अगर एंटागनिस्ट की बात करें तो उसमें टोलवेप्टान, कोनिवेप्टान, डेमिक्लोसाइक्लिन आ सकते हैं। देन एक और ग्रुप है उसे हम कहते हैं they modify salt and water excretion, both salt and water, और उस उन, उन ड्रग्स को हम कहते हैं they are osmotic diuretics. उसमें आ सकते हैं mannitol, isosorbide, glycerine and urea. And finally एक और ग्रुप है उसे हम कहते हैं S G L T two inhibitors. ये क्या कहते हैं, S G L T two channel को इनहिबिट कर देते हैं, जिसकी वजह से जो ग्लूकोज है वो यूरिन में लॉस होना स्टार्ट हो जाता है। इसका साइड इफेक्ट होता है यूटीआई। तो ये भी diuretics हैं और इसमें आ सकते हैं हमारे पास dapagliflozin, empagliflozin, canagliflozin and ipragliflozin.